सो, दोस्तों आज मैं आपको स्ट्रेच स्क्रीन का tutorial देने वाला हूं जो कि मोस्टली Brazilian Players यूज कर रहे हैं। And as you can see यहाँ पे वन के टू के सब्सक्राइबर वाले चैनल्स पे भी काफ़ी मस्त व्यूज आ रहे हैं। एंड आप लोग भी अपने मॉन्टेज वीडियो में ट्राई कर सकते हो, हो सकता है आपकी वीडियो पे भी काफ़ी अच्छे व्यूज आने लगे। So let's start. So stretch screen करना काफ़ी ज़्यादा ईजी है। सबसे पहले वीपीएन कनेक्ट करके कैपकट एप्लीकेशन में आ जाना और जो भी आप लोग का गेम प्ले रहेगा उसको गाइस आप लोग को पहले सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। पहले एडिट मत करने लगना, पहले स्ट्रेच स्क्रीन का इफेक्ट अप्लाई कर देना, देन आप लोग कर सकते हो। सो आप लोग को अपना गेम प्ले लेके आना है, देन एस्पेक्ट रेशियो में जाके सिक्सटीन रेशियो नाइन को सिलेक्ट कर लेना। अब आप लोग को अपनी वीडियो को थोड़ा सा यहाँ पे जूम कर लेना है क्योंकि जो ब्लैक बार्स दिख रहे हैं वो हाइड हो जाएं। अब यहाँ पे आपको डन करके अपने वीडियो को सिलेक्ट करना है और आप लोग को आ जाना है रीटच में, ठीक है। देन आपको यहाँ पे बॉडी पे आ जाना है और यहाँ पे इस बॉडी पे जैसे ही क्लिक करोगे तो ऑटो में रहेगा, आप लोग मैनुअल में आ जाना, ठीक है। इधर आने के बाद में गाइस आप लोग को क्या करना है, अपने दोनों फिंगर से ऐसे जूम कर लेना है, ठीक है। जो भी ये इफेक्ट रहेगा ना, ये लाइन आपके बीच में ही रहनी चाहिए वीडियो के। सो, इसको एडजस्ट करने के बाद में गाइस आप लोग के सामने तीन यहाँ पे ऑप्शन आ जाएंगे, स्ट्रेच, स्लिम एंड रिसाइज का। तो आप लोग को स्लिम पे आना है और इसको माइनस का फिफ्टी कर देना है, ठीक है। और यहाँ पे गाइस हमारा स्ट्रेच स्क्रीन का काम हो चुका है। ऐसे ही आप लोग को अपने वीडियो पे अप्लाई करना है। बाकी यहाँ पे आप लोग को और भी ऑप्शन मिल जाएंगे तो आप लोग अपने अकॉर्डिंग इनको ट्राई कर सकते हो। और अगर आप लोग का वीडियो एडिट हो चुका है तो आप लोग यहाँ पे अप्लाई टू ऑल कर देना। सो आप लोग की जितनी भी क्लिप्स रहेंगी वहाँ पे स्ट्रेच स्क्रीन का ये इफेक्ट अप्लाई हो जाएगा। और Brazilian Player भी यही प्रोसेस यूज करते हैं अपने वीडियोस में। सो मोन्टेज में कैसे आप लोग को स्ट्रेच स्क्रीन अप्लाई करना है वो तो आप लोग को समझ में आ गया होगा। बाकी अगर आप लोग को क्वालिटी एनहेंस करना है अपने मोन्टेज वीडियो का तो आप लोग ये वाली वीडियो देख लेना। यहाँ पे मैंने यार पूरा डिटेल में आप लोग को बता दिया है।